हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे SAVING BANK ACCOUNT में हम कितना पैसा रख सकते हैं या जमा करवा सकते हैं जिसकी सूचना इनकम TAX department को नहीं मिलती है, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि कितने SAVING BANK ACCOUNT हम रख सकते हैं ताकि इनकम TAX department से हमारे पास कोई नोटिस ना आए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, केयरफुली आपको सुननी है। साथ ही आपको चैनल भी सब्सक्राइब करना है ताकि सभी इम्पोर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहे। उसके लिए मैं आपको लेकर चलती हूँ रूल 114E, जो कि बात करता है furnishing of statement of financial transactions. कुछ high value transactions होती है जिनकी रिपोर्टिंग इनकम TAX department को दी जाती है। इन high value transactions पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की है, आप उन सभी ट्रांजैक्शंस के बारे में उस वीडियो से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किन सभी ट्रांजैक्शंस की रिपोर्टिंग इनकम TAX department को की जाती है और कौन उन्हें रिपोर्टिंग करता है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं SAVING BANK ACCOUNT की। तो चलिए SAVING BANK ACCOUNT की रिपोर्टिंग आपको दिखा देती हूँ। SAVING BANK ACCOUNTS के लिए अगर आप cash deposit aggregating to 10 lakh rupees or more in a financial year in one or more account other than a current account and time deposit account of a person। तो रूल 114E हमें कहता है कि अगर कोई व्यक्ति एक साल के अंदर इन अ फाइनेंशियल ईयर 10 लाख से ज़्यादा SAVING BANK ACCOUNT में डिपॉजिट कराता है तो उसकी सूचना इनकम TAX department को दी जाती है, उसकी रिपोर्टिंग इनकम TAX department को होती है। अब बात आता है कि कौन करता है ये रिपोर्टिंग। अब banking company, cooperative bank to which banking regulation act 1949 apply, और साथ में any banking institution referred in section 51, और साथ ही साथ पोस्ट ऑफिस। तो अगर आप SAVING BANK ACCOUNT में 10 लाख से ज़्यादा जमा कराएँगे एक साल के अंदर तो उसकी सूचना आयकर विभाग को दी जाएगी। अब यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ समझने की ये है कि अगर आपके एक से ज़्यादा SAVING BANK ACCOUNT है और मान लीजिए आप किसी अकाउंट में 5 लाख डिपॉजिट करा रहे हैं, किसी अकाउंट में आप 2 लाख डिपॉजिट करा रहे हैं, किसी अकाउंट में आप 4 लाख डिपॉजिट करा रहे हैं, तो सभी बैंक्स अकाउंट के डिपॉजिट को टोटल किया जाएगा। और अगर 10 लाख से ज़्यादा आपने कैश डिपॉजिट कराया है, यहाँ पे मैं कैश की बात कर रही हूँ, अगर आपने कैश डिपॉजिट कराया है तो उसकी जो है इंफॉर्मेशन इनकम TAX department को दी जाएगी और इनकम TAX department आपको नोटिस भेज सकता है। अब यहाँ पे है कि चलिए हमने ठीक है दस लाख से ज़्यादा कैश डिपॉजिट करा दिया, इन अ फाइनेंशियल ईयर की यहाँ बात हो रही है, यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन की बात नहीं हो रही है, आपको ध्यान रखना है। पूरे साल में अगर आपने दस लाख से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट कराया है किसी एक बैंक अकाउंट में या फिर आपके एक से ज़्यादा SAVING BANK अकाउंट है तो सभी के मिलाकर अगर आपने दस लाख से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट कराया है तो इसकी सूचना इनकम TAX department को मिल जाएगी। अब बात आती है सेकेंड स्टेप की। अब चलिए आपने करा दिए हैं दस लाख से ज़्यादा, तो अब इसका क्या होगा? क्या आपको कोई खतरा है? जी बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है इनकम TAX department की तरफ से कि आप दस लाख से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं करा सकते। आप दस लाख से ज़्यादा डिपॉजिट कैश में करा सकते हैं, लेकिन उसकी रिपोर्टिंग इनकम TAX department को होगी। अब इनकम TAX department को रिपोर्टिंग होगी तो उसके बाद क्या होगा, आपके पास इनकम TAX department से नोटिस आएगा। नोटिस आएगा कि आप जो है ये इनकम को जस्टिफाई कीजिए, आप इस डिपॉजिट को जस्टिफाई कीजिए, अपनी इनकम सोर्स को जस्टिफाई कीजिए। तो आपके पास पूरे प्रूफ्स होने चाहिए कि ये पैसा आपके पास कहाँ से आया है जो आपने डिपॉजिट कराया है। हाँ, यहाँ आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास जेन्युइन सोर्स से पैसा आया है तो आप उसे प्रूफ कर सकते हैं कि यहाँ से ये पैसा आया है जो मैंने डिपॉजिट कराया है। तो अगर इनकम TAX department से इस चीज़ का नोटिस आता है और अगर आपके पास जेन्युइन प्रूफ्स हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप टेन लाख से ज़्यादा डिपॉजिट करा सकते हैं, ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन इनकम TAX department की तरफ से नहीं है। लेकिन हाँ, टेन लाख से ज़्यादा अगर आप कराते हैं तो उसकी सूचना इनकम TAX department को मिल जाती है, जहाँ से आपको नोटिस आता है। अब बात आती है कि अगर आपके पास जेन्युइन प्रूफ्स नहीं है कि वो पैसा आपके पास कहाँ से आया है, तो इस केस में क्या होगा? इस केस में इनकम TAX department आपके उस पैसे को अनअकाउंटेड कैश के रूप में दिखा देगा और उसके ऊपर आपको फिर हाई जो है टैक्स पे करना पड़ेगा। हाई रेट से, जो कि ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हो जाता है, वो उस रेट से आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। अब सेकंड हमारी बात आती है कि आप कितने SAVING BANK अकाउंट रख सकते हैं जिसकी सूचना आयकर विभाग को ना हो। तो दोस्तों, आयकर विभाग की तरफ से ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि आपको इतने SAVING BANK अकाउंट मेंटेन करने हैं। आप जितने चाहे सेविंग अकाउंट मेंटेन कर सकते हैं, इसमें किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। तो आप एक से ज़्यादा सेविंग अकाउंट मेंटेन कर सकते हैं, आप दो कर सकते हैं, चार कर सकते हैं। इनकम TAX department में ऐसा कोई भी रूल नहीं है जो आपको रोकता है एक से ज़्यादा सेविंग अकाउंट मेंटेन करने में, या कोई लिमिट नहीं है।
परेशानी सिर्फ यहाँ पर आती है कि अगर आप ज़्यादा सेविंग अकाउंट मेंटेन करते हैं तो अननेसेसरली आपको उनमें मिनिमम बैलेंस मेंटेन करके रखना होता है, उनके डेबिट कार्ड्स वगैरह के जो चार्जेस होते हैं अननेसेसरली आपको वो बियर करने होते हैं। इसके अलावा कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको इतने ही सेविंग अकाउंट मेंटेन करने हैं। इसके साथ साथ एक इम्पोर्टेंट चीज़ और आपको यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी कि काफ़ी सारे लोग ये पूछते हैं कि क्या हम सेविंग अकाउंट से जो है अपना बिज़नेस का सेविंग अकाउंट से बिज़नेस कर सकते हैं, जैसे कि करंट अकाउंट खुलवाते हैं लोग बिज़नेस पर्पज़ के लिए, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं कि क्या हम सेविंग अकाउंट नहीं खुलवा सकते। तो जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि सेविंग अकाउंट में कैश डिपॉजिट करने की जो लिमिट है वो सिर्फ़ और सिर्फ दस लाख है, तो ऐसे केस पे आपके लिए बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड हो जाएगा अपने बिज़नेस अकाउंट को में काम करना। और यहाँ पे जो करंट अकाउंट की लिमिट है कैश एंड विड्रोल की वो है फिफ्टी लाख रुपीस, जो कि एक करंट अकाउंट की है। तो आपके लिए बेनिफिशियल रहता है करंट अकाउंट ओपन कराना अपने बिज़नेस के लिए, ना कि सेविंग अकाउंट में जो लिमिट है वो बहुत ही कम है। करंट अकाउंट की लिमिट जैसा कि आप रूल वन वन फोर ई में देख रहे हैं फिफ्टी लाख रुपीस तक है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं पॉइंट नंबर सी में कैश डिपॉजिट और cash withdrawal including through bearer cheque aggregating to fifty lakh or more in a financial year. अगर आप पचास लाख तक की लिमिट है तो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है अगर आप करंट अकाउंट अपने बिजनेस के लिए ओपन करवाते हैं। तो चलिए इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ मैं इस वीडियो को कर रही हूँ यहीं पे close. Thank you for watching.